माई तड़का की दरब से आपको नमस्कार आज हम बनाने जा रहे हैं अलोविरा की फलियों की सब्जी सर्दियों की दिनों में अलोविरा की फलियां आसानी से मिल जाती हैं यह सब्जी बहुत ही स्वास्ते वर्दक होती है इसे आप जरूर ठाएं यह देखे हमने आदा किलो इसको बनाने के लिए अन्ने साम गरी है, दो प्याज जिनको काट लिया है, और दो तमाटर जिनको बारिक तुक्डो में काट लिया है, मसाले में दो चम्मच धन्या पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आदा चम्मच हल्दी पाउडर, सवादा नसार नमक और तड्के के लिए जीरा, साबुत लाल मिर्च, ठोड़ा लैसुन सबजी को बनाने में सर्षूं का तेल काम में लेते हैं और थोड़ा आदा ग्लास पानी अब इन फलियों को काट लेते हैं यह बहुत ही कच्ची फलियां हैं यह आसानी से कट रही हैं इनको छोट छोटे पीसेज में काट लेते हैं यह देखिए सभी फलियों को काट लिया है और इसकी सब्जी बहुत ही अच्छी बनेगी गैस होन कर दिया है कड़ाई रख दी है और अब इसमें तेल डालेंगी तेल अपने आपसिकता नुसार डाल सकते हैं तेल को अच्छे से गरम होने देते हैं यह देखिए तेल गरम हो चुका है अब इसमें परसे पहले जीरा डालते हैं इसकी बार तेवाद अलिए लाशन प्याज को ब्रावन होने पर पताएं गेस्ट अफ्लें मेडिया रखते हैं इन तो दुनी आप पर पताएं बहुती टेस्टी सब्जी बनेगी प्याज ब्रावन हो चुकी हैं आप इसमें कटी ही फलियां डाल देंगें इनको अच्छे से फ्राई करेंगें इसको तीन-चार मिनट के लिए फ्राई करेंगें इस तुड़ी नरम होने लगें यह सब्दी बहुती स्वास्ते वर्दक हैं जोडों के दर्द में राम बान का काम करती है पातिन सब्दी को बढ़ाने वाली इस सब्दी को आप सड़ियों के दुमा में आवस्ते खाएं अ अच्छे से मिलाईगे अब इसमें थोड़ा पानी अड़कर में आ रही है जिससे अच्छे से पक जाए गैस का फ्लेम थोड़ा हाई करेंगे और इसको तीन-चार मिनट के लिए ढखकर के रख देंगे यह देखिए ढटकर अटा कर देखते हैं बहुती अच्छी फुस्प सब्सबूदार सब्सब्स बन करके तयार हुई है और यह सब्सब्स बना करके इसका अनन्द अवस्य उठाई सब्सब्सब्स टेल चोडने लग गई है इसका मतलब आप ये पक करके तयार हो चुकी है अब हम गैस को बंद कर देते हैं और सब्जी को फुरा ठंडा होने देते हैं ये देखिए बहुती अच्छी खुस्बूदार एलोविरा की फलियों की सब्जी बन करके तयार हुई है ये सब्जी बहुती पॉस्टिक और स्वास्ते वर्दक है इस सब्जी को आप अवस्य खाएं अच्छा एलोविरा की फलियों की सब्जी बनाने की विधी पसंद आई हो तो आप लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल बटन को अवस्य दबाएं अच्छा धन्यवत